सो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे इस वीडियो में। दोस्तों मैं गोविंद जायसवाल। दोस्तों आज का जो हमारा टॉपिक है वो है शून्य कोटि की अभिक्रिया। तो सबसे पहले तो हम इसकी परिभाषा को लिखेंगे, फिर इसका व्यंजक प्राप्त करेंगे। तो यहाँ पर आप लिखेंगे कि वह अभिक्रिया जिसकी दर अभिकारकों की सांद्रता पर निर्भर ना करे शून्य कोटि की अभिक्रिया कहलाती है। अब अथवा लगाकर आप दूसरी परिभाषा लिखेंगे कि वह अभिक्रिया जिसकी दर अभिकारकों के सांद्रता की शून्य घात के अनुक्रमानुपाती होती है शून्य कोटि की अभिक्रिया कहलाती है। अब यहाँ पर जो हमने दो परिभाषाएँ लिखाई, इन दोनों परिभाषाओं का जो मतलब है वो एक ही है, ठीक। अब इस चीज़ को आप समझिए दोस्तों। मान लीजिए कि ये एक हमारा अभिकारक है और ये एक हमारा उत्पाद है, ठीक। अब सबसे पहले तो आप ये जानिए कि अभिकारक किसे कहते हैं और उत्पाद किसे कहते हैं, ठीक है। तो अभिकारक जैसे मान लीजिए कि शरबत बनाना है, ठीक। तो शरबत बनाने के लिए कौन-कौन सी चीज़ें आवश्यक हैं? चीनी और उसके बाद में पानी। तो चीनी पानी जो आपका होगा वो आपका कहलाएगा अभिकारक, ठीक है। और उत्पाद आपका जो होगा वो क्या होगा? जो आपका शरबत है वो आपका उत्पाद होगा, ठीक। तो ठीक इसी प्रकार से आपने यहाँ पर अभिकारक और उत्पाद को समझ लिया, ठीक है। तो यहाँ पर ये जो अभिकारक है, अभिकारक का उत्पाद में परिवर्तित होने का जो दर है, ठीक है, अगर वो दर इस अभिकारक के सांद्रता पर निर्भर ना करे या फिर उसके सांद्रता के शून्य कोटि पर यानी कि शून्य घात पर निर्भर करे, तो वो जो आपकी अभिक्रिया कहलाएगी वो होगी शून्य कोटि की अभिक्रिया। ये चीज़ आपका हो गया शून्य कोटि की अभिक्रिया की परिभाषा, जिसको आपने बहुत ही आसानी से समझ लिया। अब यहाँ पर हम बात करेंगे शून्य कोटि की अभिक्रिया के लिए वेग स्थिरांक का मान, ठीक, यानी कि इसके व्यंजक को निकालेंगे। तो इसको निकालने के लिए सबसे पहले हमें अभिक्रिया की दर को लिखना होगा, ठीक। तो अभिक्रिया की दर हम लिखते हैं, यहाँ पर हम लिखेंगे minus D R upon D T is equal to plus D P upon D T. अब इस चीज़ को मैंने कैसे लिख दिया समझिए। दर का मतलब होता है कि किसी भी चीज़ में समय के साथ हुआ परिवर्तन दर कहलाता है, ठीक। तो यहाँ पर ये जो आपका अभिक्रिया है अर्थात आर जो है, आर में हुआ परिवर्तन समय के साथ, यही आपका क्या कहलाएगा, दर कहलाएगा। अर्थात यहाँ पर हमने D R upon D T लिख दिया, ठीक। और इसके आगे कौन सा चिन्ह लगाया जाएगा, माइनस का। क्यों? क्योंकि अभिकारक जो है वो किस में परिवर्तित हो रहा है, उत्पाद में, ठीक। तो उसमें अभिकारक में धीरे धीरे क्या हो रही है, कमी हो रही है, तो कमी के कारण इसके आगे माइनस लगा दिया जाएगा, ठीक।
उसके बाद में अगर हम उत्पाद की तरफ चले आएँ तो उत्पाद की तरफ हमारा हो जाएगा D P upon D T, अर्थात समय के साथ इसमें हुआ परिवर्तन, और साथ में इसके आगे प्लस इसलिए लगाया गया क्योंकि इसमें बढ़ोतरी हो रही है, अर्थात प्रोडक्ट धीरे धीरे बन रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर ये माइनस प्लस का खेल आपने जान लिया। अब अगर हम अपने परिभाषा पर गौर करें, दूसरे वाले परिभाषा पर, तो क्या कह रहा था हमारा परिभाषा कि वह अभिक्रिया जिसकी दर अभिकारकों के सांद्रता की शून्य घात के अनुक्रमानुपाती होती है, शून्य कोटि की अभिक्रिया कहलाती है। तो यहाँ से हम क्या लिख सकते हैं, हम लिखेंगे परिभाषा के अनुसार और फिर लिख देंगे minus D R upon D T is proportional to R to the power शून्य, ठीक है। अब ध्यान से समझिए इसका मतलब, इसका मतलब क्या है कि ये जो हमारा minus D R upon D T है ये क्या है, अभिक्रिया की दर है, ठीक। अब ये हमारी अभिक्रिया की जो दर है ये प्रोपोर्शनल किसके है, अनुक्रमानुपाती किसके है, जो हमारा अभिकारक है उसकी सांद्रता के शून्य के, शून्य घात के, ठीक है। तो यहाँ पर हमारा क्या हो जाएगा, ये हमारा अभिकारक के शून्य घात हो जाएगा, ठीक। तो इसके अनुक्रमानुपाती हो गई, इतनी बात हो गई, ठीक है। अब जब हम यहाँ से प्रोपोर्शनल का चिन्ह हटाएंगे तो कुल मिलाकर हमें जो मिलेगा वो क्या मिलेगा, शून्य कोटि की अभिक्रिया के लिए तात्क्षणिक दर, अर्थात तुरंत जो परिवर्तित होने का जो दर है वो हमको मिल जाएगा। अर्थात यहाँ पर हमारा लिखेंगे शून्य कोटि की अभिक्रिया के लिए तात्क्षणिक दर, तो तात्क्षणिक दर हमारा क्या हो जाएगा, minus D R upon D T is equal to K R to the power शून्य, क्योंकि यहाँ से प्रोपोर्शनल हट गया तो प्रोपोर्शनल हटा तो यहाँ पर एक नियतांक आ गया जो कि यहाँ पर के होगा, ठीक। अब यहाँ पर अगर हम ध्यान से देखें तो यहाँ पर are to the power शून्य लिखा है, तो are to the power शून्य का मतलब होता है एक, जैसे किसी भी संख्या के घात जीरो हो तो उसका मान एक होता है, ठीक। तो यहाँ पर हो जाएगा एक, तो के का मान जब गुणा एक से गुणा होगा तो के ही होगा। साथ में यहाँ पर डी टी लिखा है, डी टी को पक्षांतर कर लेंगे और माइनस से दोनों पक्षों में भाग गुणा कर देंगे, तो कुल मिलाकर जो हमको मिलेगा वो क्या मिलेगा, यहाँ पर मिलेगा D R is equal to minus K D T, ठीक। इतनी बात यहाँ पर हो गई। अब हम लिखेंगे दोनों पक्षों का समाकलन करने पर, अर्थात इन दोनों पक्षों का समाकलन कर दिया जाएगा। अब समाकलन करेंगे तो हमारा कुछ इस तरीके से हो जाएगा, integral D R is equal to minus integral K D T, ठीक। इसका जब इंटीग्रेशन किया जाएगा अर्थात समाकलन किया जाएगा तो हमें मिलेगा R is equal to minus K T plus I, ठीक है। अब आई जो आपका होगा वो क्या होगा, समाकलन स्थिरांक हो जाएगा, ठीक है। और बाकी यहाँ पर जब आप डी आर का समाकलन करेंगे तो आर हो जाएगा और के आपका बाहर हो जाएगा क्योंकि यहाँ पर कांस्टेंट होगा, ठीक। और बाकी टी का जब समाकलन कर डी टी का समाकलन करेंगे तो हमारा टी हो जाएगा, डी हट जाएगा, ठीक है। तो ये हमारा हो गया समाकलन करने पर मान, ठीक। इसको हम इक्वेशन नंबर फर्स्ट बना लेंगे, इतनी बात हो गई। अब आप लिखेंगे जब T बराबर जीरो पर आर बराबर जीरो, ठीक, यहाँ पर हम लिखेंगे टी बराबर जीरो पर आर बराबर जीरो। इसका मतलब समझिए, जब टी का मान यानी समय का मान शून्य था, जब समय के मान शून्य था तो उस समय अभिकारक में कोई परिवर्तन नहीं हुआ था, अर्थात आर जो था, आर जीरो जो था वो आर के बराबर था, ठीक है। तो कुल मिलाकर यहाँ पर टी बराबर जीरो पर आर बराबर आर जीरो, तब तब हम क्या करेंगे कि इसका मान क्या करेंगे, समीकरण फर्स्ट में रखेंगे। तो यहाँ पर रखेंगे तो क्या होगा, यहाँ पर होगा आर के स्थान पर क्या हो जाएगा, आर जीरो, क्योंकि आर बराबर आर जीरो है तो यहाँ पर आर जीरो हो गया, ठीक। यहाँ पर लिखा है के टी, तो माइनस के इंटू टी का मान क्या है, शून्य, तो यहाँ पर शून्य हो गया, प्लस आई हो गया। अब यहाँ पर के का जब शून्य से गुणा होगा तो क्या हो जाएगा, शून्य हो जाएगा, अर्थात यहाँ से जो हमें मिलेगा वो क्या मिलेगा, I is equal to R zero, इतनी बात हो गई। अब यहाँ पर हम इसको इक्वेशन नंबर सेकंड बना लेंगे। अब यहाँ पर हम समीकरण सेकंड का मान फर्स्ट में रखेंगे, अर्थात समीकरण सेकंड से आई का मान समीकरण फर्स्ट में रखेंगे। तो यहाँ पर हम यहाँ पर लिखेंगे आर, देखो आर लिखा है, आर हो जाएगा is equal to minus K T plus, अब यहाँ पर देखो क्या लिखा है आई, तो आई का मान क्या है आर जीरो, तो यहाँ पर हम लिख देंगे आर जीरो, ठीक, इतनी बात। अब यहाँ पर हम इस आर को इस तरफ पक्षांतर कर देंगे और के टी को इस तरफ, तो यहाँ पर आ जाएगा तो ये प्लस के टी हो जाएगा और ये आर उस तरफ जाएगा तो माइनस में हो जाएगा, अर्थात यहाँ पर मिलेगा K T is equal to R zero minus R, ठीक, क्योंकि आर इस तरफ आया तो माइनस में हो गया। उसके बाद में टी जो यहाँ पर है, इस टी को हम यहाँ से गुणा कर रहा है तो उस तरफ जाएगा भाग करेगा, अर्थात यहाँ से मिलेगा K is equal to R zero minus R upon T. तो यही जो आपका है, यही है आपके शून्य कोटि के लिए वेग स्थिरांक का मान, ठीक। तो ये आपका हो गया शून्य कोटि की अभिक्रिया। I hope कि ये वीडियो आप सभी को अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर कर प्रेस कर लीजिए बेल आइकन को, जिससे कि आपको नए वीडियो का अपडेट मिलता रहे। तो दोस्तों बस यहीं पर दीजिए इजाज़त। जय हिंद, वंदे मातरम।